नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में नवंबर 2022 का 300 सबसे महत्वपूर्ण करंट अफेयर क्वेश्चन को डिस्कस किया जाएगा केवल एक वीडियो में। अगर आप इस एक वीडियो को ध्यान से देखते हैं तो आपका नवंबर पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। और इसका पीडीएफ के Telegram group join कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और ये 300 क्वेश्चन कहाँ से लिया गया है, तो 300 क्वेश्चन जो है उत्कर्ष के मैगजीन से लिया गया है। तो आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन।
भारत, मोजाम्बिक और किस देश के बीच पहला त्रिपक्षीय नौसेना अभ्यास आयोजित किया गया है? तो भारत, मोजाम्बिक और तंजानिया के बीच में जो है पहला त्रिपक्षीय नौसेना अभ्यास आयोजित किया गया है। इसका आयोजन कहाँ पर होता है? तो इसका आयोजन जो है हिंद महासागर में होता है। 29 अक्टूबर से 2 नवंबर 2022 तक कहाँ पर उद्रव इंटरनेशनल डांस फेस्टिवल का आयोजन किया गया है? तो ग्वालियर में किया गया है। कहाँ पर किया गया? ग्वालियर में किया गया है। निम्नलिखित में से किस देश ने फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप 2022 का खिताब जीता है? तो किस देश के द्वारा जीता गया है? तो स्पेन देश के द्वारा जीता गया है। स्पेन देश के द्वारा जीता गया है। और किस देश को हराकर जीता है? तो कोलंबिया देश को हराकर जीता है। भारत ने पहली बार जो है सातवें फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप 2022 की मेज़बानी जो है 11 से 30 अक्टूबर तक की थी। कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में भारत के सबसे बड़े भूल भुलैया उद्यान और मियावाकी वन का उद्घाटन किया है? तो कहाँ पर किया है? गुजरात में किया है। प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा जो है किस राज्य में भारत के सबसे बड़ा भूल भुलैया उद्यान और मियावाकी वन का उद्घाटन कहाँ पर किया है? तो गुजरात में किया है। चर्चा में रही माछू नदी किस राज्य से संबंधित है? तो जो माछू नदी है यह गुजरात राज्य से इसका संबंध है। और आपको याद होगा कि जो माछू नदी है इसी पर एक जो ब्रिज था, पुल था, वो टूट गया था, जिसमें करीब 150 लोगों की जान चली गई थी। और ये कहाँ पर स्थित था? तो गुजरात के मोरबी में स्थित था। भारत में फुटबॉल फॉर स्कूल, भारत में जो है फुटबॉल फॉर स्कूल पहल किसके सहयोग से लॉन्च किया गया है? तो ये लॉन्च किया गया है फीफा के सहयोग से लॉन्च किया गया है। फीफा के सहयोग से लॉन्च किया गया है। 1 जनवरी 2023 को लूला डी सिल्वा किस देश के उनचालीसवें राष्ट्रपति बनेंगे? तो ब्राज़ील के। लूला डी सिल्वा जो है किस देश के उनचालीसवें राष्ट्रपति बनेंगे? तो ब्राज़ील के बनेंगे। नोट कर लीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और इसका पहले बोल्सोनारो थे, ठीक है, अभी तो वर्तमान में बोल्सो-, बोल्सोनारो ही है, लेकिन 1 जनवरी से जो है कौन बन जाएंगे? तो लूला डी सिल्वा बन जाएंगे, क्योंकि चुनाव जीत गए हैं।
31 अक्टूबर से 1 नवंबर 2022 तक गोवा समुद्री संगोष्ठी का कौन सा संस्करण आयोजित किया गया है? तो गोवा समुद्री संगोष्ठी का जो है चौथा संस्करण आयोजित किया गया है। 1 नवंबर 2022 को भारतीय रिजर्व बैंक ने डिजिटल रूपी की शुरुआत की है। इसके लिए कितने बैंकों की पहचान की गई है? तो इसके लिए 9 बैंकों की पहचान की गई है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। जो भारतीय रिजर्व बैंक है उसके द्वारा डिजिटल रूपी की शुरुआत की गई है और इसके लिए जो है 9 बैंकों की पहचान की गई है। 31 अक्टूबर 2022 को किस कोर्ट ने टू फिंगर टेस्ट पर रोक लगा दी है? टू फिंगर टेस्ट पर रोक लगा दी है तो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा रोक लगाया गया है। टू फिंगर टेस्ट क्या होता है आप सभी लोग इसके बारे में कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, टू फिंगर टेस्ट क्या होता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है कि जल सप्ताह, जल सप्ताह इंडिया वाटर वीक 2022 का आयोजन किया गया, तो कब से कब तक किया गया है? तो 1 नवंबर से 5 नवंबर तक किया गया है जल सप्ताह इंडिया वाटर वीक का। चर्चा में रहा मानगढ़ धाम किस राज्य में स्थित है? चर्चा में रहा जो मानगढ़ धाम है ये किस राज्य में स्थित है? तो राजस्थान राज्य में स्थित है, राजस्थान राज्य में स्थित है। भारत का तिरपनवा टाइगर रिजर्व कौन है? तो भारत का जो तिरपनवा टाइगर रिजर्व है रानीपुर टाइगर रिजर्व है, रानीपुर टाइगर रिजर्व है। और किस राज्य में स्थित है? तो उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है, ठीक है, नोट कीजिएगा, उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है। भारत के स्टील मैन कहे जाने वाले जमशेद जे ईरानी का निधन हो गया। उन्हें किस वर्ष पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि तो सभी लोग जानते हैं कि भारत के जो स्टील मैन है जमशेद जी ईरानी को बोला जाता है और इनका हाल ही में निधन हुआ है। तो इन्हें कब जो है पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था? तो इन्हें कब सम्मानित किया गया था? 2007 में सम्मानित किया गया था, 2007 में इन्हें सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट पॉइंट है, प्रतिवर्ष, प्रतिवर्ष भारतीय भाषा दिवस कब मनाया जाता है? तो 11 दिसंबर को मनाया जाता है, 11 दिसंबर को मनाया जाता है। उत्तर भारत, उत्तर भारत के पहले hyper scale data centre Yotta D one का लोकार्पण कहाँ पर किया गया है? तो ग्रेटर नोएडा उत्तर प्रदेश में किया गया है। और इसका उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है? तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया है। भारत का पहला एक्वा पार्क किस राज्य में स्थापित होगा? तो भारत का पहला जो एक्वा पार्क है अरुणाचल प्रदेश राज्य में स्थापित होगा, अरुणाचल प्रदेश राज्य में स्थापित होगा। नेक्स्ट पॉइंट है, बीसीसीआई ने पुरुष और महिला क्रिकेटरों के लिए समान मैच फीस का भुगतान करने की घोषणा की है। इसके तहत टेस्ट मैच के लिए कितनी फीस होगी? जो टेस्ट मैच होगा इसके लिए कितना फीस होगा? तो आपको याद रखना है टेस्ट मैच के लिए जो है 15 लाख फीस होगा टेस्ट मैच के लिए, जबकि वनडे के लिए 6 लाख होगा और टी ट्वेंटी के लिए जो है 3 लाख होगा। ठीक है, टेस्ट के लिए 15 लाख और 50-50 ओवर जिसे बोलते हैं वनडे, उसके लिए 6 लाख और टी ट्वेंटी के लिए आपके 3 लाख होगा। ठीक है, यहाँ पर लिखा नहीं गया है। नेक्स्ट पॉइंट है, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में सियोक पुल का उद्घाटन किया है? तो लद्दाख में जो है सियोक पुल का उद्घाटन किया है। किस नदी पर किया है? तो सियोक नदी पर किया है। आपको पता भी होगा कि सियोक एक नदी है। ठीक है, निम्नलिखित में से किस देश में पहली बार हेलोवीन त्यौहार मनाया गया है? जो ऑप्शन दिया गया है इसमें से किस देश में जो है पहली बार हेलोवीन त्यौहार मनाया गया है? तो सऊदी अरब में जो है पहली बार हेलोवीन त्यौहार मनाया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है, 1 से 3 सितंबर 2022 तक तीसरा राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव कहाँ पर आयोजित किया गया है? तो रायपुर में आयोजित किया गया है। रायपुर कहाँ पर है? तो छत्तीसगढ़ में स्थित है रायपुर। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ द्वारा किसे भारत का पहला डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद अवार्ड दिया गया है? तो किसे दिया गया है? प्रोफेसर रमेश अरोड़ा को दिया गया है। प्रोफेसर रमेश अरोड़ा को दिया गया है। इसे दोबारा देखिएगा, उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ द्वारा किसे भारत का पहला डॉक्टर राजेंद्र, राजेंद्र प्रसाद अवार्ड दिया गया है? तो प्रोफेसर रमेश अरोड़ा को दिया गया है। 1 नवंबर 2022 को किसने विश्व का सबसे शक्तिशाली रॉकेट फाल्कन हैवी को लॉन्च किया है? तो फाल्कन हैवी को किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो स्पेस एक्स के द्वारा लॉन्च किया गया है। स्पेस एक्स के द्वारा लॉन्च किया गया है। ठीक है, चर्चा में रहा डोनी पोलो हवाई अड्डा किस राज्य में स्थित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। चर्चा में रहा डोनी पोलो हवाई अड्डा किस राज्य में स्थित है? तो अरुणाचल प्रदेश राज्य में स्थित है। और कहाँ पर स्थित है? तो ईटानगर में स्थित है। इसका उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है? तो इसका उद्घाटन जो है पीएम मोदी के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया है। पीएम मोदी के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया है। नेक्स्ट है फ्रेंच ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट 2022 में किस जोड़ी ने पुरुष डबल्स का खिताब जीता है? तो सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी ने जीता है। सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी ने जो है फ्रेंच ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट 2022 में जो है पुरुष डबल्स का खिताब जीता है। इतना आपको नोट करना है।
नेक्स्ट है India post payment bank. India post payment bank ने भारत का पहला फ्लोटिंग वित्तीय साक्षरता शिविर शिविर का आयोजन किस शहर में किया है? इसे दोबारा देखिएगा कि इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक ने भारत का पहला फ्लोटिंग वित्तीय साक्षरता शिविर का आयोजन किस शहर में किया है? तो श्रीनगर में किया है। कहाँ पर किया है? श्रीनगर में किया है। ठीक है, 2 से 3 नवंबर 2022 तक इकतालीसवें अंतर्राष्ट्रीय पुस्तक मेले का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो शारजा में किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय पुस्तक मेले का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो शारजा में किया गया है। ठीक है, शारजा में किया गया है। साथ ही आपको याद रखना है कि शारजा जो है, शारजा किस देश में स्थित है? तो सऊदी अरब अमीरात में स्थित है शारजा। देखिए कहीं पर लिखा भी होगा कि शारजा कहाँ पर है, तो संयुक्त अरब अमीरात के शारजा स्थित एक्सपो सेंटर पर किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट है बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना ने किसे प्रतिष्ठित फ्रेंड्स ऑफ लिबरेशन वार से सम्मानित किया है? तो किसे सम्मानित किया है? एडवर्ड एम कनेडी को। एडवर्ड एम कनेडी को सम्मानित किया है। 25 से 28 नवंबर 2022 तक भारत के भारत के किस राज्य ने ट्रैक एशिया कप 2022 की मेजबानी की है? तो केरल राज्य के द्वारा किया गया है। दोबारा देखिएगा कि भारत के किस राज्य ने जो है ट्रैक एशिया कप 2022 की मेजबानी की है? तो केरल राज्य के द्वारा किया गया है। 2 नवंबर 2022 को एलाबेन भट्ट का निधन हो गया। वे थे जो एलाबेन है, ये कौन थे? तो सामाजिक कार्यकर्ता थे, एक सामाजिक कार्यकर्ता थे। नेक्स्ट पॉइंट है, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन ने कहाँ से इंटरसेप्टर एडी वन मिसाइल का पहला सफल परीक्षण किया है? तो कहाँ से किया है? उड़ीसा से किया गया है। उड़ीसा से कहाँ से किया गया है? तो अब्दुल कलाम द्वीप से किया गया है। अब्दुल कलाम द्वीप उड़ीसा से किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है, किस राज्य में लाडली लक्ष्मी योजना, लाडली लक्ष्मी योजना टू जीरो का शुभारंभ किया गया है? तो मध्य प्रदेश राज्य में जो है लाडली लक्ष्मी योजना टू जीरो का शुभारंभ किया गया है। सतर्कता जागरूकता सप्ताह 2022 मनाया गया, तो कब से कब तक मनाया गया है? तो 31 अक्टूबर से 6 नवंबर तक मनाया गया है सतर्कता जागरूकता सप्ताह। ठीक है, कॉलिंस डिक्शनरी ने वर्ड ऑफ द ईयर 2022 चुना है, तो किसे चुना है? तो आपको याद रखना है परमा क्राइसिस को चुना है। कॉलिंस डिक्शनरी ने वर्ड ऑफ द ईयर 2022 किसे चुना है? तो परमा क्राइसिस को चुना है। परमा क्राइसिस। किस राज्य ने नागरिक जुड़ाव और संचार कार्यक्रम शुरू किया है? तो किसके द्वारा शुरू किया गया है? मेघालय राज्य के द्वारा शुरू किया गया है। वर्ष 2020-21 के लिए राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के लिए प्रदर्शन ग्रेडिंग इंडेक्स में उच्च श्रेणी स्तर टू में कितने राज्य या केंद्र शासित प्रदेश आपके शामिल हैं? तो कितने शामिल हैं? सात राज्य या केंद्र शासित प्रदेश आपके शामिल हैं। इसे नोट कर लीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व का सबसे बड़ा पांडुलिपि पांडुलिपि ग्रंथालय किस राज्य में बन रहा है? ठीक है, पांडुलिपि ग्रंथालय किस राज्य में बन रहा है सबसे बड़ा विश्व का? तो गुजरात राज्य में बन रहा है। इसे दोबारा आप देख सकते हैं एक बार कि विश्व का सबसे बड़ा पांडुलिपि ग्रंथालय किस राज्य में बन रहा है? तो गुजरात राज्य में बन रहा है। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सीआरपीएफ के बिहार सेक्टर का नया आईजी किसे बनाया गया है? तो सीमा ढूंढिया को बनाया गया है। सीमा ढूंढिया को बनाया गया है। रक्षा अभ्यास ऑपरेशन विजिलेंस स्टॉर्म दक्षिण कोरिया और किस अन्य देश के बीच आयोजित किया गया है? तो दक्षिण कोरिया और अमेरिका के बीच में आयोजित किया गया है। निर्वाचन आयोग ने गुजरात विधानसभा चुनाव 2022 की घोषणा की है। गुजरात विधानसभा में कितने सीटें हैं? तो गुजरात विधानसभा में कुल एक सौ बिरासी सीटें हैं। और आपको बता दें कि जो गुजरात का इलेक्शन हुआ था इसका रिजल्ट भी आ गया है। तो इसमें कौन जीतता है? तो बीजेपी जो है भारी बहुमत से जीतती है, ठीक है। और जो आम आदमी पार्टी है इसे चार या पाँच सीट मिलता है और शायद कांग्रेस को सोलह सीट मिलता है। इसे आप लोग चेक कर लीजिएगा, ठीक है, ये क्योंकि आपसे पूछा जा सकता है। और जो हिमाचल प्रदेश है, हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस जीतती है, हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस जीतती है और गुजरात में बीजेपी जीतती है, ठीक है, वो भी भारी बहुमत से जीतती है। नेक्स्ट है, पहले बायोस्फीयर रिजर्व के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया गया है? तो तीन नवंबर को मनाया गया है। पहले बायोस्फीयर रिजर्व के लिए जो है अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया गया है? तो तीन नवंबर को मनाया गया है। कहाँ पर इंडिया केम 2022 सम्मेलन का आयोजन किया गया है? तो नई दिल्ली में किया गया है। कहाँ पर किया गया है? नई दिल्ली में किया गया है। विश्व पहेली चैंपियनशिप, विश्व पहेली चैंपियनशिप में ग्यारह वर्ष बाद भारत के लिए पहला रजत पदक किसने जीता है? तो किसके द्वारा जीता गया है? प्रसन्ना, प्रसन्ना शेषाद्री के द्वारा जीता गया है। प्रसन्ना शेषाद्री के द्वारा जीता गया। इसे दोबारा देखिएगा कि विश्व पहेली चैंपियनशिप में ग्यारह वर्ष बाद भारत के लिए पहला रजत पदक किसने जीता है? तो किसके द्वारा जीता गया है? प्रसन्ना शेषाद्री के द्वारा जीता गया है। अडानी, अडानी न्यू इंडस्ट्रीज लिमिटेड द्वारा किस राज्य में भारत की सबसे बड़ी पवन ऊर्जा टरबाइन स्थापित की गई है? तो कहाँ पर स्थापित की गई है? गुजरात राज्य में स्थापित की गई है। और आपको याद रखना है statue of unity, statue of जो यूनिटी है उससे भी ऊंचा है, ठीक है। यहाँ पर देखिए लिखा भी गया है कि यह विश्व की सबसे ऊंची मानव प्रतिमा स्टैचू ऑफ यूनिटी से भी आपके ऊंचा है।
कहाँ पर भारत का पहला महिला मोहल्ला क्लिनिक का उद्घाटन किया गया है? तो कहाँ पर किया गया है? दिल्ली में किया गया है। स्वतंत्र भारत के पहले मतदाता का दर्जा हासिल निम्नलिखित में से किस व्यक्ति ने अपने घर से पहली बार बैलेट पेपर से मतदान किया है? उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है श्याम शरण नेगी है। क्या उनका नाम है? श्याम शरण नेगी उनका नाम, इसे नोट कर लीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और इनका जो संबंध है किस राज्य से इनका संबंध था? तो इनका संबंध हिमाचल प्रदेश राज्य से था। फिक्की ने किसे अपना अगला अध्यक्ष नियुक्त किया है? तो फिक्की ने अपना अगला अध्यक्ष जो है शुभ्रकांत पांडा को नियुक्त किया है। शुभ्रकांत पांडा को नियुक्त किया है। नेक्स्ट पॉइंट है कि किस देश की, किस देश की पुरुष टीम ने एशियाई स्क्वैश टीम चैंपियनशिप 2022 में पहली बार स्वर्ण पदक जीता है? तो जीता गया है भारत की टीम के द्वारा। ठीक है, इसे दोबारा देख लीजिएगा, किस देश की पुरुष टीम ने एशियाई स्क्वैश टीम चैंपियनशिप 2022 में पहली बार स्वर्ण पदक जीता है? तो भारत की टीम ने पहली बार स्वर्ण पदक जीता है। इजराइल के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो इजराइल के नए प्रधानमंत्री जो है बेंजामिन नेतन्याहू बन गए हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इजराइल के नए प्रधानमंत्री कौन बन गए हैं? तो बेंजामिन, बेंजामिन नेतन्याहू बन गए हैं। ठीक है, नेक्स्ट है किस राज्य में पहली बार पक्षियों की गिनती की गई है? पहली बार पक्षियों की गिनती कहाँ पर किया गया है? नागालैंड राज्य में किया गया है। किस राज्य में पहली बार जो है पक्षियों की गिनती की गई है? तो नागालैंड में पहली बार पक्षियों की गिनती की गई है। नेक्स्ट है प्रतिवर्ष विश्व सुनामी जागरूकता दिवस का आयोजन कब किया जाता है? तो 5 नवंबर को किया जाता है। 5 नवंबर को जो है प्रतिवर्ष विश्व सुनामी जागरूकता दिवस मनाया जाता है। किस राज्य में राइजिंग सन वाटर फेस्ट 2022 का आयोजन किया गया है? किस राज्य में जो है राइजिंग सन वाटर फेस्ट 2022 का आयोजन किया गया है? तो मेघालय राज्य में किया गया है। मेघालय राज्य में किया गया है। किसे अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के नए अध्यक्ष के रूप में चुना गया है? तो किसे चुना गया है? तो ये चुना गया है मोहम्मद तैयब इकराम को। मोहम्मद तैयब इकराम को चुना गया है। ठीक है, किसने पहली बार सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी जीती है? तो पहली बार जो है सैयद, सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी जो है मुंबई के द्वारा जीता गया है। किसके द्वारा? मुंबई के द्वारा जीता गया है। और आपको याद रखना है कि किस टीम को हराकर जीता है, तो हिमाचल प्रदेश टीम को हराकर जीता है। ठीक है, हिमाचल प्रदेश टीम को हराकर लिखा कहीं होगा वह देख लीजिए। हाँ, ये देखिए, हिमाचल प्रदेश टीम को हराकर जीता है। ठीक है, मुंबई ने। 26वां मालाबार युद्ध अभ्यास 2022 किस देश में आयोजित किया गया है?
तो 26वां मालाबार युद्ध अभ्यास 2022 का आयोजन जो है जापान में किया गया है। इसमें कौन-कौन से देश भाग लेते हैं? तो जापान, भारत और अमेरिका भाग लेते हैं। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है कि वर्ष 2022 के लिए किसे एजुथाचन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ए सेतु, ए सेतु माधवन को, ए सेतु माधवन को जो है एजुथाचन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। Urban mobility India conference and expo का 15वां संस्करण कहाँ पर आयोजित किया गया है? तो कहाँ पर आयोजित किया गया है? कोचिंग में आयोजित किया गया है। कोचिंग किस राज्य में स्थित है? तो कोचिंग जो है केरल राज्य में स्थित है। दोबारा देखिएगा कि urban mobility India conference and expo का 15वां संस्करण कहाँ पर आयोजित किया गया है? तो कोचिंग केरल में आयोजित किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है, निम्नलिखित में से किस देश में विश्व की सबसे लंबी यात्री ट्रेन होने का रिकॉर्ड बना है? इसे दोबारा देखिएगा कि निम्नलिखित में से किस देश में विश्व की सबसे लंबी यात्री ट्रेन होने का रिकॉर्ड बना है? तो स्विट्जरलैंड में। ठीक है, स्विट्जरलैंड में जो है सबसे लंबी यात्री ट्रेन होने का रिकॉर्ड बना है। और आपको याद रखना जो ट्रेन थी इस ट्रेन में 100 डिब्बे थे। कितने डिब्बे थे? 100 डिब्बे थे। चर्चा में रहा रिसेट 2 उपग्रह किस देश से संबंधित है? तो रिसेट 2 उपग्रह का संबंध जो है भारत देश से है। इसका संबंध भारत देश से है। भारत की स्पेस एजेंसी कौन है? तो भारत की स्पेस एजेंसी इसरो है। वर्ष 2023 में 8 से 10 जनवरी तक मध्य प्रदेश के इंदौर में आयोजित होने वाले 70वें प्रवासी दिवस सम्मेलन में किस देश के राष्ट्रपति मुख्य अतिथि होंगे? तो गुयाना के जो राष्ट्रपति होंगे ये मुख्य अतिथि होंगे। ठीक है, मुख्य अतिथि होंगे। और आपको याद रखना है जो मुख्य अतिथि होंगे प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन का, इसे नोट कर लीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और इस बार जो है 70वें प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाएगा 8 से 10 जनवरी 2023 को। नेक्स्ट पॉइंट है, प्रतिवर्ष राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस कब मनाया जाता है? तो 7 नवंबर को मनाया जाता है। कहाँ पर विश्व की पहली वैदिक घड़ी की आधारशिला रखी गई है? तो कहाँ पर रखा गया है? उज्जैन मध्य प्रदेश में रखा गया है। उज्जैन मध्य प्रदेश में रखा गया है। ठीक है, और इसकी आधारशिला किसके द्वारा रखी गई है? तो आप सभी लोग कमेंट करके बताइएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, चर्चा में रहा 103वां संविधान संशोधन किससे संबंधित है? तो आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग से संबंधित है 103वां संविधान संशोधन। 103वां संविधान संशोधन जो आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग है उन्हें जो आरक्षण दिया गया है सुप्रीम कोर्ट जो है इसे वैध करार दिया है। नेक्स्ट पॉइंट है कि कहाँ वर्ल्ड ट्रेवल मार्केट 2022 का आयोजन किया गया है? तो कहाँ पर किया गया है? लंदन में किया गया है। दोबारा देखिएगा कि कहाँ जो है वर्ल्ड ट्रेवल मार्केट 2022 का आयोजन किया गया है, तो लंदन में किया गया है। राष्ट्रीय स्मारक प्राधिकरण का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो किशोर कुमार वासा को, किशोर कुमार वासा को जो है राष्ट्रीय स्मारक प्राधिकरण का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। फ्रांसीसी सरकार द्वारा सेवेलियर पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो अरुणा साईराम को, अरुणा साईराम को जो है सेवेलियर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। एशियाई महाद्वीपीय शतरंज टूर्नामेंट 2022 में महिला वर्ग का खिताब किसने जीता है? तो महिला वर्ग का खिताब जो है पीबी नंदिधा के द्वारा जीता गया है, पीबी नंदिधा के द्वारा जीता गया है। और पुरुषों में किसके द्वारा जीता गया है? तो पुरुषों में जीता गया है आर प्रज्ञानंदा के द्वारा जीता गया है, आर प्रज्ञानंदा के द्वारा जीता गया है। नेक्स्ट पॉइंट है, भारत का पहला डबल डेकर एक्सप्रेसवे कहाँ पर होगा? भारत का पहला जो है डबल डेकर एक्सप्रेस एक्सप्रेसवे कहाँ पर होगा? तो नोएडा में होगा। कहाँ पर होगा? नोएडा, ग्रेटर नोएडा में होगा। इसे नोट कर लीजिएगा कि भारत का पहला जो है डबल डेकर एक्सप्रेसवे कहाँ पर होगा? तो ग्रेटर नोएडा में होगा। एक वर्ष में एक हज़ार टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय रन बनाने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो सूर्य कुमार यादव बन गए हैं, सूर्य कुमार यादव बन गए हैं। नवंबर 2022 में रॉयल ऑस्ट्रेलियाई नेवी और भारतीय नौसेना ने कहाँ पर समुद्री भागीदारी अभ्यास किया है? तो बंगाल की खाड़ी में किया है। कहाँ पर किया है? बंगाल की खाड़ी में किया है। प्रतिवर्ष विश्व रेडियोग्राफी दिवस कब मनाया जाता है? तो 8 नवंबर को मनाया जाता है प्रतिवर्ष विश्व रेडियोग्राफी दिवस। नेक्स्ट पॉइंट है कि किसने जो है वैट्स एप्लीकेशन को लॉन्च किया है? तो वैट्स एप्लीकेशन को किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो प्रसार भारती के द्वारा लॉन्च किया गया है, प्रसार भारती के द्वारा लॉन्च किया गया है। उत्तर प्रदेश सरकार ने जो है किस वर्ष तक मथुरा वृंदावन को शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन पर्यटन स्थल बनाए जाने की घोषणा की है? तो 2041 तक जो है, 2041 तक जो है उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा जो है मथुरा वृंदावन को शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन पर्यटन स्थल बनाए जाने की घोषणा की है। किसे जो है वैष्णव विधि आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो ऋतुराज अवस्थी को जो है, ऋतुराज अवस्थी को वैष्णव विधि आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। अक्टूबर 2022 के लिए मेंस पुरुष ICC player of the month किसे चुना गया है? तो विराट कोहली को चुना गया है। जबकि महिला में किसे चुना गया है? तो महिला में चुना गया है निदा डार को। नीरा डार इनका संबंध किस देश से है? तो इनका संबंध पाकिस्तान देश से है। ये आपके अक्टूबर का था, ठीक है।
पहले केरल ज्योति पुरस्कार के लिए कौन चुने गए हैं? तो एम टी वासुदेवन नायर को चुना गया है। एम टी वासुदेवन नायर को जो है पहले केरल ज्योति पुरस्कार के लिए चुना गया है। नेक्स्ट नेक्स्ट पॉइंट है कि किस राज्य में अंतर्राष्ट्रीय पुष्कर मेले 2022 का आयोजन किया गया है? तो किस राज्य में किया गया है? राजस्थान राज्य में किया गया है अंतर्राष्ट्रीय पुष्कर मेले 2022 का आयोजन। रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ ने भारतीय नौसेना के सोनार सिस्टम के लिए परीक्षण और मूल्यांकन की कौन सी सुविधा शुरू की है? तो आपको याद रखना है स्पेस एक सुविधा इसे शुरू किया गया है। दोबारा देखिएगा कि डीआरडीओ ने जो है भारतीय नौसेना के सोनार सिस्टम के लिए परीक्षण और मूल्यांकन की कौन सी सुविधा शुरू की है? तो स्पेस सुविधा शुरू की है। ठीक है, इसे नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट है आसियान भारत स्मारक शिखर सम्मेलन में भारत का नेतृत्व किसने किया है? तो किसके द्वारा किया गया है? यह किया गया है जगदीप धनखड़ के द्वारा किया गया है। जगदीप धनखड़ कौन है? तो जगदीप धनखड़ जो है भारत के उपराष्ट्रपति हैं, भारत के उपराष्ट्रपति हैं। सिखों के प्रथम गुरु गुरु नानक देव का कौन सा प्रकाश उत्सव मनाया गया है? तो पाँच सौ तिरपनवा प्रकाश उत्सव मनाया गया है आठ नवंबर 2022 को, आठ नवंबर 2022 को। ठीक है, नेक्स्ट है उत्तराखंड का बाईसवां स्थापना दिवस कब मनाया गया है? तो 9 नवंबर को जो है उत्तराखंड, 9 नवंबर को उत्तराखंड का बाईसवां स्थापना दिवस मनाया गया है। उत्तराखंड एक नया राज्य कब बना था? तो 9 नवंबर 2000 को बना था। और आपको याद रखना है यह भारत के सत्ताईसवें राज्य के रूप में बना था। साथ ही आपको याद रखना है कि झारखंड एक नया राज्य कब बना था? तो झारखंड एक नया राज्य 15 नवंबर 2000 को बना था, 15 नवंबर 2000 को बना था। ठीक है, इसे नोट कर लीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट है भारत का निजी तौर पर विकसित पहला रॉकेट कौन है? तो विक्रम यस है। भारत का निजी तौर पर विकसित पहला रॉकेट कौन है? तो विक्रम यस है। दो से पाँच फरवरी 2023 तक राष्ट्रीय शीतकालीन खेलों की मेजबानी कौन सा राज्य करेगा? दो से पाँच फरवरी 2023 तक जो है राष्ट्रीय शीतकालीन खेलों की मेजबानी कौन सा राज्य करेगा? तो यह करेगा उत्तराखंड राज्य करेगा। ठीक है, कौन सा राज्य करेगा? उत्तराखंड राज्य करेगा।
नेक्स्ट पॉइंट है, सोने की एक समान कीमत लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया है? तो भारत का पहला राज्य केरल बन गया है। कौन बन गया है? केरल भारत का पहला राज्य है सोने की एक समान कीमत लागू करने वाला। आईसीसी ने क्रिकेट हॉल ऑफ फेम में तीन खिलाड़ियों को जगह दी है। निम्नलिखित में से कौन एक शामिल नहीं है? इसमें से कौन आपका एक शामिल नहीं है? तो देख लीजिए, शिव नारायण चंद्रपॉल शामिल हैं, अब्दुल कादिर शामिल हैं, चार्लोट एडवर्ड्स शामिल हैं, जबकि रोहित शर्मा को शामिल नहीं किया गया है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है, अच्छा यहाँ पर ये देख लीजिएगा कि जो शिव नारायण चंद्रपॉल हैं इनका संबंध किस देश से? तो इनका संबंध वेस्ट इंडीज से है। और जो अब्दुल कादिर हैं इनका संबंध पाकिस्तान से है। और जो चार्लोट एडवर्ड्स हैं इनका संबंध इंग्लैंड देश से है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है, मौरा हेली, मौरा हेली किस देश के इतिहास में पहली लेस्बियन गवर्नर चुनी गई हैं? तो अमेरिका देश के इतिहास में जो है पहली लेस्बियन गवर्नर कौन चुनी गई हैं? तो मौरा हेली चुनी गई हैं, ठीक है, मौरा हेली चुनी गई हैं, नोट कीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और ये जो गवर्नर कहाँ की बनी है? तो मैसाचुसेट्स की गवर्नर चुनी गई हैं। 21 से 30 नवंबर 2022 तक किस राज्य में संगाई महोत्सव मनाया गया है? तो किस राज्य में जो है संगाई महोत्सव मनाया गया है? तो मणिपुर राज्य में जो है संगाई महोत्सव मनाया गया है। मणिपुर में एक झील है लोकटक झील, आप सभी को याद होगा लोकटक झील, ये कहाँ पर स्थित है? तो मणिपुर में स्थित है लोकटक झील। निम्नलिखित में से कौन जो है बेली के एसफोर्ड मेडल से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय वैज्ञानिक बने हैं, उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है डॉक्टर सुभाष बाबू। क्या नाम है? डॉक्टर सुभाष बाबू। दोबारा देखिएगा कि निम्नलिखित में से कौन जो है बेली के एसफोर्ड मेडल से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय वैज्ञानिक बने हैं, उनका नाम क्या है? तो डॉक्टर सुभाष बाबू उनका नाम है। नेक्स्ट पॉइंट है, mangrove mangrove alliance for climate की शुरुआत की गई, कौन सा देश अब तक इसमें शामिल नहीं है? भारत, ऑस्ट्रेलिया, जापान शामिल है, जबकि पाकिस्तान शामिल नहीं है। मैंग्रोव अलायंस फॉर क्लाइमेट किसके द्वारा शुरू किया गया है? तो संयुक्त अरब अमीरात और इंडोनेशिया के द्वारा शुरू किया गया है। और आपको याद रखना जो शुरू किया गया है कोप 27 में शुरू किया गया है। कोप 27 कहाँ पर हुआ था? तो मिस्र में हुआ था। कोप 28 कहाँ पर होगा? तो संयुक्त अरब अमीरात में होगा। और इसमें कौन-कौन सा देश आपके शामिल हैं? भारत, ऑस्ट्रेलिया, जापान, आपने तीन देश को ऊपर में देखा था। उसके बाद स्पेन और श्रीलंका भी इसमें शामिल है, ठीक है, स्पेन और श्रीलंका भी इसमें शामिल है। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने कितनी भाषाओं पर mother tongue survey of India report तैयार की है? तो ये तैयार किया गया है 576 भाषाओं पर, 576 भाषाओं पर। नेक्स्ट पॉइंट है, प्रतिवर्ष राष्ट्रीय विधिक सेवा दिवस कब मनाया जाता है? तो 9 नवंबर को मनाया जाता है। प्रतिवर्ष राष्ट्रीय विधिक सेवा दिवस कब मनाया जाता है? तो 9 नवंबर को मनाया जाता है। किसे वर्ष 2022 का 32वां बिहारी पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो किसे प्रदान किया गया है? डॉक्टर माधव हाडा को प्रदान किया गया है। डॉक्टर माधव हाडा को प्रदान किया गया है। जबकि इकतीसवां, ठीक है, इकतीसवां बिहारी पुरस्कार किसे दिया गया है? तो मधु कांकरिया को दिया गया है। मधु कांकरिया को दिया गया है। कहाँ पर 18वां अंतर्राष्ट्रीय टेलीमेडिसिन सम्मेलन आयोजित किया गया है? तो कोचिंग में किया गया है। कहाँ पर किया गया है? कोचिंग में किया गया है। और कोचिंग किस राज्य में स्थित है? तो कोचिंग केरल राज्य में स्थित है। Khelo India national university games 2023-24 की मेजबानी कौन सा राज्य करेगा? तो उत्तर प्रदेश राज्य करेगा। उत्तर प्रदेश राज्य करेगा। और इसका जो आयोजन है 4 शहरों में इसका आयोजन किया जाएगा। शहर नोट कर लीजिएगा, लखनऊ, गोरखपुर, वाराणसी और नोएडा में इसका आयोजन किया जाएगा। क्यूएस एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2023 में कौन सा संस्थान आपके शीर्ष पर रहा है? तो पेकिंग यूनिवर्सिटी आपके शीर्ष पर रहता है। पेकिंग यूनिवर्सिटी जो है शीर्ष पर रहता है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, जो पेकिंग यूनिवर्सिटी है इसका संबंध किस देश से है? तो इसका संबंध चीन देश से है। इसका संबंध जो है चीन देश से है। नेक्स्ट पॉइंट है, केंद्रीय वित्त मंत्री ने भारत के पहले सॉवरेन ग्रीन बॉन्ड फ्रेमवर्क को मंजूरी दी है। किस बजट में इसे जारी करने का प्रस्ताव दिया गया था? तो इसे जारी करने का प्रस्ताव जो है 2022-23 बजट में दिया गया था। 2022-23 बजट में दिया गया था। अमेरिका के मैरीलैंड की गवर्नर बनने वाली पहली प्रवासी महिला कौन है? उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है अरुणा मिलर। उनका नाम है अरुणा मिलर, उनका नाम है। महिला विश्व बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2023 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो भारत देश करेगा। इसे दोबारा देखिएगा, महिला विश्व बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2023 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो भारत देश करेगा। पंद्रहवीं एशियाई पंद्रहवीं एशियाई एयर गन चैंपियनशिप कहाँ पर आयोजित की गई है? तो दक्षिण कोरिया में आयोजित की गई। कहाँ पर की गई है? दक्षिण कोरिया में आयोजित की गई है। किस देश ने दूसरी बिम्स्टेक कृषि मंत्री स्तरीय बैठक की मेजबानी की है? तो भारत के द्वारा किया गया है। भारत के द्वारा किया गया है। प्रतिवर्ष राष्ट्रीय शिक्षा दिवस कब मनाया जाता है? तो 11 नवंबर को प्रतिवर्ष जो है राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया जाता है।
भारतीय सेना ने, भारतीय सेना ने जो है किस राज्य में वारलोंग मेले का आयोजन किया है? तो जो वारलोंग मेला है इसका आयोजन किस राज्य में किया गया है? तो अरुणाचल प्रदेश राज्य में किया गया है। अरुणाचल प्रदेश राज्य में किया गया है। चार स्टार, चार स्टार, चार स्टार ईट राइट स्टेशन परमानंद से किस रेलवे स्टेशन को सम्मानित किया गया है? तो ये आपके सम्मानित किया गया है भोपाल रेलवे स्टेशन को। भोपाल रेलवे स्टेशन को जो है चार स्टार ईट राइट स्टेशन परमानंद से सम्मानित किया गया है। इसे नोट कर लीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट है अखिल भारतीय रबड़ उद्योग संघ का अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो रमेश केजरीवाल को चुना गया है। रमेश केजरीवाल को जो है अखिल भारतीय रबड़ उद्योग संघ का अध्यक्ष चुना गया है। विश्व में जो है सबसे ऊंचाई पर अवस्थित मतदान केंद्र ताशीगंग कहाँ पर अवस्थित है? तो हिमाचल प्रदेश राज्य में अवस्थित है। विश्व में सबसे ऊंचाई पर अवस्थित मतदान केंद्र ताशीगंग कहाँ पर अवस्थित है? तो हिमाचल प्रदेश राज्य में स्थित है। आपको बता चुके हैं कि यहाँ पर चुनाव का रिजल्ट आ चुका है और यहाँ पर कांग्रेस की सरकार बन गई है। भारतीय सेना ने कहाँ पर वीर नागरिकों के लिए एकल सुविधा के रूप में वीरांगना सेवा केंद्र शुरू किया है? तो वीरांगना सेवा केंद्र जो शुरू किया गया ये कहाँ पर किया गया है? तो नई दिल्ली में किया गया है। और किसके द्वारा शुरू किया गया है? तो भारतीय सेना के द्वारा शुरू किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दक्षिण भारत की पहली वंदे भारत ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। यह ट्रेन चलाई गई है, तो ये ट्रेन कहाँ से कहाँ के बीच में चलाई गई है? तो चेन्नई और मैसूर के बीच में चलाई गई है। चेन्नई और मैसूर के बीच में चलाई गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहाँ पर स्टैचू ऑफ प्रॉस्पेरिटी का अनावरण किया है? कहाँ पर जो है स्टैचू ऑफ प्रॉस्पेरिटी का अनावरण कहाँ पर किया गया है? तो यह किया गया है आपके बेंगलुरु में किया गया है। कहाँ पर किया गया है? बेंगलुरु में किया गया है। ठीक है, यहाँ पर एक बार देख लीजिए कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बेंगलुरु अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के परिसर में जो है बेंगलुरु के संस्थापक नाद प्रभु केम्पेगौड़ा की 108 फीट ऊंची कांस्य प्रतिमा स्टैचू ऑफ प्रॉस्पेरिटी का अनावरण किया है। ठीक है, इसे नोट कर लीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। किस राज्य में गरीब एवं पिछड़े वर्ग के लिए आरक्षण को जो है सेवेंटी सेवन, सॉरी, हाँ ठीक है, 77% तक बढ़ाने के लिए एक विधेयक पारित किया गया है। यह पारित किया गया है झारखंड राज्य में पारित किया गया है। इसे दोबारा देखिएगा कि किस राज्य में जो है गरीब एवं पिछड़े वर्ग के लिए आरक्षण को 77% तक आपके बढ़ाने के लिए एक विधेयक पारित किया है, तो झारखंड में पारित किया गया है।
कहाँ पर जो है पीएम गति शक्ति मल्टी मॉडल जलमार्ग शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया है? तो कहाँ पर किया गया है? यह किया गया है वाराणसी उत्तर प्रदेश में, वाराणसी उत्तर प्रदेश में। और आपको याद रखना है कि जो वाराणसी है ये किसका क्षेत्र है? तो प्रधानमंत्री मोदी जी का संसदीय क्षेत्र है। प्रधानमंत्री मोदी जी का जो है संसदीय क्षेत्र है। प्रतिवर्ष राष्ट्रीय पक्षी दिवस कब मनाया जाता है? तो 12 नवंबर को मनाया जाता है। किस राज्य में अमूर फाल्कन फेस्टिवल आयोजित किया गया है? तो मणिपुर राज्य में जो है, इसे नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, 14 नवंबर 2022 को किस राज्य में जो है अमूर फाल्कन फेस्टिवल आयोजित किया गया है? तो मणिपुर राज्य में आयोजित किया गया है। वर्ष 2025 में कबड्डी विश्व कप कहाँ पर कहाँ पर होगा? वर्ष 2025 में जो है कबड्डी विश्व कप कहाँ पर होगा? तो वेस्ट मिडलैंड्स में होगा, वेस्ट मिडलैंड्स में होगा। ये आपके किस देश में स्थित है? तो आपको याद रखना है ये कहाँ पर स्थित है? तो ये आपके ब्रिटेन में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? तो ब्रिटेन में स्थित है वेस्ट मिडलैंड्स। इसे नोट कर लीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। वर्ष 2022 के लिए फिट इंडिया स्कूल वीक पहल के लिए शुभंकर किया है, जिसे हाल ही में लॉन्च किया गया है। तो इसका शुभंकर क्या है? तूफान और तूफानी। क्या है? तूफान और तूफानी इसका शुभंकर है। नेक्स्ट पॉइंट है, 11 नवंबर 2022 को किसने जो है ई कुंभ पोर्टल लॉन्च किया है? ई कुंभ पोर्टल किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा लॉन्च किया गया है। द्रौपदी मुर्मू भारत की राष्ट्रपति हैं, भारत की राष्ट्रपति हैं। भारतीय जैविक डेटा केंद्र का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? भारतीय जैविक डेटा केंद्र का उद्घाटन जो है कहाँ पर किया गया है? तो फरीदाबाद में किया गया है। कहाँ पर किया गया है? फरीदाबाद में किया गया है। और इसका उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है? तो जो आपके केंद्रीय विज्ञान और प्रौद्योगिकी राज्य मंत्री हैं जितेंद्र सिंह के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया है। रिलायंस इंडस्ट्रीज भारत का पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क कहाँ पर बनाएगी? तो चेन्नई में बनाएगी। कहाँ पर बनाएगी? चेन्नई में बनाएगी। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसे नोट कर लीजिएगा। और आपको याद रखना है कि जो है पीपीपी मॉडल पर बनाया जाएगा। किसे अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद का दूसरे, दूसरी बार जो है अध्यक्ष चुना गया है? किसे जो है अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी का दूसरी बार अध्यक्ष चुना गया है? तो किसे चुना गया है? ग्रेग बार्कले को चुना गया है। इनका संबंध किस देश से है? तो इनका संबंध न्यूजीलैंड देश से है। इनका संबंध जो है न्यूजीलैंड देश से, इसे नोट कर लीजिएगा। इकतालीसवां
अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला कहाँ पर आयोजित किया गया है? तो नई दिल्ली में जो है इकतालीसवां अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला का आयोजन किया गया है। किसने आईसीसी टी ट्वेंटी पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2022 का खिताब जीता है? तो किसके द्वारा जीता गया है? इंग्लैंड के द्वारा जीता गया है। किसे हराकर जीता है? तो पाकिस्तान को हराकर जीता है। किसे हराकर जीता है? तो पाकिस्तान को हराकर जीता है। ठीक है। प्रतिवर्ष विश्व मधुमेह दिवस कब मनाया जाता है? तो 14 नवंबर को जो है प्रतिवर्ष विश्व मधुमेह दिवस मनाया जाता है। किसे प्रसार भारती का मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया गया है? तो गौरव द्विवेदी को। किसे जो है प्रसार भारती का मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया गया है? तो गौरव द्विवेदी को नियुक्त किया गया है। कावेरी दक्षिण वन्यजीव अभ्यारण्य को राज्य का सतरवा वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य सरकार ने अधिसूचित किया है? तो किसके द्वारा अधिसूचित किया गया है? तो ये आपके अधिसूचित किया गया है तमिलनाडु राज्य के द्वारा। ठीक है, तमिलनाडु राज्य के द्वारा अधिसूचित किया गया। इसे दोबारा देखिएगा कि कावेरी दक्षिण वन्यजीव अभ्यारण्य को राज्य का सतरवा वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य सरकार ने अधिसूचित किया है? तो तमिलनाडु राज्य सरकार ने इसे अधिसूचित किया है। वाराणसी और किसके बीच विश्व की सबसे लंबी नदी क्रूज सेवा शुरू होगी? जनवरी 2023 में वाराणसी और किसके बीच विश्व की सबसे लंबी नदी क्रूज सेवा शुरू होगी? तो आपको याद रखना है वाराणसी और डिब्रूगढ़ ये कहाँ पर है? तो डिब्रूगढ़ आपके असम में स्थित है। तो वाराणसी और डिब्रूगढ़ के बीच में जो है विश्व की सबसे लंबी नदी क्रूज सेवा आपके शुरू होगी। ठीक है, किसे मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2022 दिया गया है? तो शरद कमल अंचता को दिया गया है। शरद कमल अंचता को दिया गया है। पैन इंडिया तटीय रक्षा अभ्यास सी विजिल 2022 का कौन सा संस्करण आयोजित किया गया है? तो तीसरा संस्करण आयोजित किया गया है। कहाँ पर आई बी एस ए नेत्रहीन फुटबॉल महिला एशियाई ओशनियाई चैंपियनशिप 2022 का आयोजन किया गया है? तो कहाँ पर किया गया है? कोचिंग में किया गया है। कोचिंग किस राज्य में है? तो केरल राज्य में कोचिंग स्थित है। नेक्स्ट है, आसियान ने किस देश को सैद्धांतिक रूप से अपना ग्यारहवां सदस्य के रूप में स्वीकार करने पर सहमति व्यक्त की है? तो तिमोर लेस्ते को, तिमोर लेस्ते देश को इसे नोट कीजिएगा, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। ऐसे आसियान में कितने कंट्री थे? तो आसियान में 10 कंट्री थे, लेकिन जो ग्यारहवां कंट्री के रूप में किसे मानता देने पर सहमति व्यक्त हो, यानी कि सहमति जो है बन गई है? तो तिमोर लेस्ते देश को, ठीक है, तिमोर लेस्ते देश। और आप सभी लोग कमेंट करके बताइएगा कि जो तिमोर लेस्ते देश है ये किस महासागर में स्थित है, ठीक है, आप लोग कमेंट करके बताइएगा इसका लोकेशन। गूगल फॉर डूडल 2022 प्रतियोगिता का विजेता किसे घोषित किया गया है? तो श्लोक मुखर्जी को घोषित किया गया है, श्लोक मुखर्जी को घोषित किया गया है। प्रख्यात विद्वान आर एल कश्यप का निधन हो गया, वह थे तो क्या थे? एक गणितज्ञ थे। प्रख्यात विद्वान आर एल कश्यप का निधन हो गया, वह थे तो क्या थे? तो एक आपके गणितज्ञ थे।
प्रतिवर्ष झारखंड राज्य का स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? तो 15 नवंबर को मनाया जाता है झारखंड राज्य का स्थापना दिवस। झारखंड बिहार से अलग कब हुआ था? तो 15 नवंबर 2000 को झारखंड बिहार से अलग हुआ था। पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय तथा संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम द्वारा कहाँ पर जो है इन अवर लाइफ टाइम अभियान शुरू किया गया है? इन अवर लाइफ टाइम अभियान कहाँ पर शुरू किया गया है? मिस्र, इजिप्ट में शुरू किया गया है। मिस्र को इंग्लिश में इजिप्ट बोला जाता है। और साथ ही आपको याद रखना है कि जो कोप 27 है ये कहाँ पर हुआ था? तो कोप 27 भी आपके मिस्र में हुआ है, ठीक है, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज। भारतीय ओलंपिक संघ के एथलीट आयोग के सदस्य के रूप में कितने खिलाड़ियों को चुना गया है? तो 10 खिलाड़ियों को चुना गया है। पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो श्रीलंका देश करेगा 2024 की अंडर 19 विश्व कप टी ट्वेंटी की मेजबानी। 19 नवंबर से 6 दिसंबर 2022 तक कहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव का आयोजन किया गया है? तो कहाँ पर किया गया है? हरियाणा के कुरुक्षेत्र में किया गया है। हरियाणा के जो है कुरुक्षेत्र में किया गया है। Australian of the year award 2022 से किस भारतीय मूल को सम्मानित किया गया है? यहाँ पर होना चाहिए किस भारतीय मूल के व्यक्ति को सम्मानित किया गया है, किस भारतीय मूल के व्यक्ति को सम्मानित किया गया है, उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है अमर सिंह। क्या नाम है? अमर सिंह उनका नाम है। किस देश में जी ट्वेंटी राष्ट्राध्यक्षों का शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया है 2022 में? तो कहाँ पर हुआ है? इंडोनेशिया में हुआ है। इसे दोबारा देखिएगा, 15 से 16 नवंबर 2022 को किस देश में जी ट्वेंटी राष्ट्राध्यक्षों का शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया है? तो इंडोनेशिया में किया गया है। और आपको याद रखना है 2023 का जो है जी ट्वेंटी का बैठक कहाँ पर होगा? तो भारत देश में होगा। कहाँ पर होगा? तो भारत देश में होगा।
नताशा पिरक मुसर, नताशा पिरक मुसर किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति चुनी गई हैं? तो स्लोवेनिया की पहली महिला राष्ट्रपति चुनी गई हैं नताशा पिरक मुसर। ठीक है, एक ट्रिलियन डॉलर खोने वाली कौन सी कंपनी विश्व की पहली सार्वजनिक रूप से सूचीबद्ध कंपनी बन गई है? तो अमेजन कंपनी। कौन सी कंपनी है? अमेजन कंपनी। इसे दोबारा पढ़िएगा क्वेश्चन को कि एक ट्रिलियन डॉलर खोने वाली कौन सी कंपनी विश्व की पहली सार्वजनिक रूप से सूचीबद्ध कंपनी बन गई है? तो अमेजन कंपनी बन गई है। भारत और भारत और किस देश के बीच युद्ध अभ्यास 2022 शुरू हुआ है? तो भारत और अमेरिका के बीच में जो है युद्ध अभ्यास 2022 शुरू हुआ है। और ये कहाँ पर हुआ है? तो आपको याद रखना है अठारहवां संस्करण था, उत्तराखंड में हुआ है। कहाँ पर हुआ है? उत्तराखंड में हुआ है। नेक्स्ट पॉइंट है, प्रतिवर्ष राष्ट्रीय प्रेस दिवस कब मनाया जाता है? तो 16 नवंबर को जो है प्रतिवर्ष राष्ट्रीय प्रेस दिवस मनाया जाता है। किस राज्य में पंचायत अनुसूचित विस्तार अधिनियम, किस राज्य में जो है पंचायत अनुसूचित विस्तार अधिनियम लागू किया गया है, मतलब पेशा को लागू किया गया है, तो कहाँ पर लागू किया गया है? मध्य प्रदेश में लागू किया गया है। ठीक है, मध्य प्रदेश राज्य में लागू किया गया है। और जो पेशा अधिनियम यह कब आया था? उन्नीस सौ छियानवे में आया था। ठीक है, उन्नीस सौ छियानवे में आया था। पंद्रह नवंबर 2022 को किसने डिजिटल शक्ति अभियान चार जीरो की शुरुआत की है? डिजिटल शक्ति अभियान चार जीरो की शुरुआत किसके द्वारा किया गया है? ये शुरुआत की, शुरू किया गया है राष्ट्रीय महिला आयोग के द्वारा शुरू किया गया है। राष्ट्रीय महिला आयोग के द्वारा शुरू किया गया है डिजिटल शक्ति अभियान चार जीरो। किस देश की अंतरिक्ष एजेंसी ने आर्टेमिस वन मिशन लॉन्च किया है? तो किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो अमेरिका की स्पेस एजेंसी है नासा के द्वारा लॉन्च किया गया है। किसके द्वारा? नासा के द्वारा लॉन्च किया गया है। कहाँ से लॉन्च किया गया है? तो कैनेडी स्पेस सेंटर फ्लोरिडा से लॉन्च किया गया है। कैनेडी स्पेस सेंटर फ्लोरिडा से लॉन्च किया गया है। क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स 2023 में भारत कौन से स्थान पर है? बहुत ही अच्छा सवाल है। क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स 2023 में भारत कौन से स्थान पर है? तो भारत आपके आठवें स्थान पर है। भारत आठवें स्थान पर है। पहला स्थान पर कौन है? तो पहला स्थान पर डेनमार्क है। यहाँ पर लिखा है डेनमार्क, लिखा नहीं है, लिख लीजिएगा। पहला स्थान पर कौन है? तो पहला स्थान पर आपके डेनमार्क है। ठीक है। Satyajit Ray life time achievement award 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? तो कार्लोस सौरा को सम्मानित किया गया है। कार्लोस सौरा को सम्मानित किया गया है। और आपको याद रखना है कि स्पेन के फिल्म निर्देशक और लेखक हैं Carlos Saura. Global shield, global shield योजना किस समूह द्वारा लॉन्च की गई है? तो जी सेवन के द्वारा लॉन्च किया गया है ग्लोबल शील्ड योजना। ठीक है, दोबारा देखिएगा, ग्लोबल शील्ड योजना किस समूह के द्वारा लॉन्च किया गया है? तो जी सेवन ग्रुप के द्वारा लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है कि नवंबर 2022 में केंद्र सरकार ने किसे नीति आयोग का पूर्वकालिक सदस्य नियुक्त किया है? तो डॉक्टर अरविंद बिरमानी को जो है, डॉक्टर अरविंद बिरमानी को केंद्र सरकार ने नीति आयोग का पूर्वकालिक सदस्य नियुक्त किया है। निम्नलिखित में से कौन सा देश विश्व में दूसरा सबसे अधिक इस्पात का उत्पादन करने वाला देश बन गया है? तो कौन बन गया है? भारत बन गया है। और पूरे विश्व में जो है सबसे अधिक इस्पात का उत्पादन कौन करता है? तो चीन करता है। कौन करता है? चीन करता है। इसे नोट कर लीजिएगा, दोनों पॉइंट आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। उत्तराखंड उच्च न्यायालय नैनीताल से कहाँ स्थानांतरित किया जाएगा, कहाँ ट्रांसफ़र किया जाएगा? तो हल्द्वानी में ट्रांसफ़र किया जाएगा नैनीताल से। उत्तराखंड के वर्तमान में सीएम कौन है? तो उत्तराखंड के वर्तमान में जो सीएम है पुष्कर सिंह धामी है। पुष्कर सिंह धामी, नोट कीजिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट है, प्रतिवर्ष जनजातीय गौरव दिवस कब मनाया जाता है? तो 15 नवंबर को प्रतिवर्ष जनजातीय गौरव दिवस मनाया जाता है। 15 नवंबर 2022 को कहाँ पर काशी तमिल संगमम शुरू किया गया है? काशी तमिल संगमम कहाँ पर शुरू किया गया है? तो वाराणसी में शुरू किया गया है। वाराणसी प्रधानमंत्री मोदी जी का संसदीय क्षेत्र है और इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा किया गया था। 16 नवंबर 2022 को किस राज्य सरकार ने बाजरा मिशन शुरू किया है? 16 नवंबर 2022 को जो है किस राज्य सरकार के द्वारा जो है बाजरा मिशन शुरू किया गया है? तो असम राज्य सरकार के द्वारा जो है बाजरा मिशन शुरू किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय टेबल टेनिस महासंघ के एथलीट कमीशन में चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो शरत कमल बने हैं। इसे दोबारा देखिएगा, अंतर्राष्ट्रीय टेबल टेनिस महासंघ के एथलीट कमीशन में चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो शरत कमल बने हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, 17 नवंबर 2022 को किसे मेटा इंडिया का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो किसे नियुक्त किया गया है? संध्या देवनाथन को। संध्या देवनाथन को जो है मेटा इंडिया का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है।
किस राज्य में अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मार्ट आयोजित किया गया है 17 से 19 नवंबर 2022 को? इसे दोबारा देखिएगा कि 17 से 19 नवंबर 2022 को किस राज्य में अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मार्ट आयोजित किया गया है? तो कहाँ पर आयोजित किया गया है? मिजोरम राज्य में आयोजित किया गया है। ब्रिटेन के ब्रिटेन के ऑर्डर ऑफ मेरिट पुरस्कार से किस भारतीय मूल के नोबेल विजेता को सम्मानित किया गया है? तो किसे सम्मानित किया गया है? वेंकी रामकृष्णन को। वेंकी रामकृष्णन को सम्मानित किया गया है। पहली बार कितनी महिलाओं को डिफेंस सर्विसेज स्टाफ कॉलेज के लिए चुना गया है? तो छः महिलाओं को जो है, छः महिलाओं को पहली बार डिफेंस सर्विसेज स्टाफ कॉलेज के लिए चुना गया है। नेक्स्ट पॉइंट है, महिला पेशेवर tennis tournament Billie Jean King Cup का खिताब किसने जीता है? तो किसके द्वारा जीता गया है? तो स्विट्जरलैंड के द्वारा जीता गया है। इसे दोबारा ध्यान से देखिएगा, महिला पेशेवर tennis tournament Billie Jean King Cup का खिताब किसने जीता है? तो स्विट्जरलैंड ने जीता है। कैम्ब्रिज डिक्शनरी ने, कैम्ब्रिज डिक्शनरी ने किस शब्द को वर्ड ऑफ द ईयर 2022 चुना है? तो होमर को चुना है। कैम्ब्रिज डिक्शनरी ने जो है होमर शब्द को वर्ड ऑफ द ईयर 2022 चुना है। प्रतिवर्ष देश में नवजात शिशु देखभाल सप्ताह मनाया जाता है तो 15 से 21 नवंबर तक मनाया जाता है। 15 से 21 नवंबर तक मनाया जाता है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विधि विश्वविद्यालय का शिलान्यास कहाँ पर किया गया है? तो जयपुर राजस्थान में किया गया है। और कब किया गया है? 16 नवंबर 2022 को किया गया है। 16 नवंबर 2022 को किया गया है। प्रवर्तन निर्देशालय के निर्देशक कौन है? प्रवर्तन निर्देशालय के निर्देशक कौन है जिनका कार्यकाल हाल ही में एक वर्ष के लिए बढ़ाया गया है? उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है संजय कुमार मिश्रा। संजय कुमार मिश्रा उनका नाम है। नेक्स्ट पॉइंट है, 17 नवंबर 2022 को किसे पश्चिम बंगाल का 22वां राज्यपाल नियुक्त किया गया है? तो पश्चिम बंगाल का 22वां राज्यपाल किसे नियुक्त किया गया है? सीवी आनंद बोस को। सीवी आनंद बोस को। और पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री कौन है? तो ममता बनर्जी मुख्यमंत्री हैं। 14 से 25 नवंबर 2022 तक किस देश में जो है सी I T S sites COP 19 की बैठक आयोजित की गई है? तो कहाँ पर किया गया है? पनामा में किया गया है। और इसका फुल फॉर्म नोट कर लीजिएगा, आपसे फुल फॉर्म पूछा जा सकता है। फुल फॉर्म क्या होता है? तो the the convention of international trade in endangered species of wild fauna and flora, इसका फुल फॉर्म होता है, इसे नोट कर लीजिएगा। दोबारा बोल देते हैं,
The convention of international trade in endangered species of wild fauna and flora, ठीक है, इसे नोट कर लीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। पेरिस ओलंपिक और पैरा ओलंपिक 2024 का शुभंकर क्या है? पेरिस ओलंपिक और पैरा ओलंपिक 2024 का शुभंकर क्या है? तो शुभंकर रखा गया है फ्रीजियन कैंप। फ्रीजियन कैंप इसका शुभंकर रखा गया, इसे नोट कर लीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। भारतीय सेना की पहली महिला स्काई ड्राइवर कौन बनी है? तो लांस नायक मंजू बनी है, लांस नायक मंजू बनी है। नेक्स्ट पॉइंट है excellence in leadership for family planning award 2022 किस देश ने जीता है? तो भारत देश के द्वारा जीता गया है, भारत देश के द्वारा जीता गया है। Excellence in leadership for family planning award 2022 किस देश ने जीता है? तो भारत देश ने जीता है। विश्व में पहली बार ड्रोन के जरिए पशुओं के टीकों की आपूर्ति किस राज्य में की गई है? तो अरुणाचल प्रदेश राज्य में की गई है। 16 नवंबर 2022 को पूर्वोत्तर ओलंपिक खेलों का दूसरा संस्करण किस राज्य में संपन्न हुआ? तो मेघालय राज्य में संपन्न होता है। पूर्वोत्तर ओलंपिक खेलों का दूसरा संस्करण जो है किस राज्य में संपन्न होता है? तो मेघालय राज्य में संपन्न होता है। प्रतिवर्ष विश्व शौचालय दिवस कब मनाया जाता है? तो 19 नवंबर को जो है प्रतिवर्ष विश्व शौचालय दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है Asia cup table tennis tournament में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी कौन बनी है? उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है मनिका बत्रा, उनका नाम है। इसे दोबारा देख लीजिएगा, Asia cup table tennis tournament में पदक जीतने वाली पहली भारतीय खिलाड़ी महिला खिलाड़ी कौन बनी है? तो मनिका बत्रा बनी है पहली भारतीय महिला खिलाड़ी। अपने आगामी चुनाव के लिए भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त राजीव कुमार को किस देश ने अंतर्राष्ट्रीय पर्यवेक्षक के रूप में आमंत्रित किया है? तो नेपाल ने आमंत्रित किया था। किसने आमंत्रित किया था? नेपाल ने आमंत्रित किया था। 19 नवंबर 2022 को भारतीय वायुसेना का वार्षिक शो एयर फेस्ट 2022 कहां पर आयोजित किया गया है? तो नागपुर में आयोजित किया गया है, नागपुर में आयोजित किया गया है। 20 नवंबर से 18 दिसंबर 2022 तक कहां पर 22वां फीफा पुरुष विश्व कप आयोजित किया जा रहा है? तो कहां पर आयोजित किया जा रहा है आपको पता है, कहां पर? कतर में आयोजित किया जा रहा है, ठीक है, कतर में आयोजित किया जा रहा है। फीफा कितने वर्षों में होता है? तो फीफा जो खेल है 4 वर्षों में आयोजित किया जाता है।
अमर सरकार पोर्टल किस राज्य सरकार ने लॉन्च किया है? अमर सरकार पोर्टल किस राज्य सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है? तो त्रिपुरा सरकार के द्वारा जो है अमर सरकार पोर्टल को लॉन्च किया गया है। 19 नवंबर 2022 को किसे निर्वाचन आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है? तो अरुण गोयल को, अरुण गोयल को जो है निर्वाचन आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है। इस पर सुप्रीम कोर्ट लगातार सरकार से सवाल भी पूछा है, ठीक है, कि आपने 24 घंटे के अंदर जो है अरुण कुमार को कैसे नियुक्त कर दिया, उसका क्या प्रोसीजर आपने अपनाया है। चर्चा में रही बाली यात्रा का संबंध किस राज्य से है? तो जो बाली यात्रा है इसका संबंध उड़ीसा राज्य से है, उड़ीसा राज्य से इसका संबंध है।
किसे गांधी मंडेला फाउंडेशन द्वारा शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो तिब्बती दलाई लामा को जो है गांधी मंडेला फाउंडेशन द्वारा शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। भारत के साथ यंग प्रोफेशनल्स स्कीम शुरू करने की घोषणा किस देश ने की है? तो ब्रिटेन देश के द्वारा जो है भारत के साथ में यंग प्रोफेशनल्स स्कीम शुरू करने की घोषणा की गई है। नेक्स्ट पॉइंट है, प्रतिवर्ष टेलीविज़न डे कब मनाया जाता है? तो प्रतिवर्ष टेलीविज़न डे 21 नवंबर को मनाया जाता है। निकोबारी होदी, निकोबारी होदी शिल्प के लिए भौगोलिक संकेत टैग के लिए आवेदन किसने किया है? तो किसके द्वारा किया गया है? अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के द्वारा किया गया है। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के द्वारा किया गया है। सीता माता की दो सौ इक्यावन फीट ऊंची प्रतिमा किस राज्य में स्थापित की जाएगी? तो बिहार राज्य में स्थापित की जाएगी। बिहार के किस डिस्ट्रिक्ट में स्थापित की जाएगी? तो बिहार के सीतामढ़ी डिस्ट्रिक्ट में स्थापित की जाएगी। बिहार के एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। तिरपनवें international film festival of India में किसे Indian film personality of the year 2022 चुना गया है? तो किसे चुना गया है? साउथ फिल्म के हीरो हैं चिरंजीवी को चुना गया है, ठीक है, चिरंजीवी को चुना गया है। साथ ही आपको याद रखना है कि तिरपन में इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो भारत के गोवा राज्य में किया गया है। कहाँ पर किया गया है? भारत के गोवा राज्य में किया गया था। इसे नोट कर लीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्वोत्तर भारत का पहला क्षेत्रीय यूनानी चिकित्सा अनुसंधान संस्थान का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? तो सिलचर में किया गया है। सिलचर किस राज्य में है? तो असम राज्य में है। और इसका उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है? तो केंद्रीय आयुष पत्तन नौवहन और जलमार्ग मंत्री सर्बानंद सोनोवाल के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया है। नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स 2022 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो भारत को इसमें इकसठवां स्थान दिया गया है, इकसठवां स्थान दिया गया है।
पच्चीसवां राष्ट्रीय ई गवर्नेंस सम्मेलन कहाँ पर आयोजित किया गया है? तो जम्मू में आयोजित किया गया है पच्चीसवां राष्ट्रीय ई गवर्नेंस सम्मेलन। किसने छठी बार जो है एटीपी फाइनल्स टेनिस टूर्नामेंट का खिताब जीता है? तो किसके द्वारा जीता गया है? तो नोवाक जोकोविच के द्वारा जीता गया है। नोवाक जोकोविच के द्वारा जीता गया है। दोबारा देखिएगा, किसने छठी बार जो है एटीपी फाइनल्स टेनिस टूर्नामेंट का खिताब जीता है? तो नोवाक जोकोविच के द्वारा जीता गया है। और जो नोवाक जोकोविच हैं इनका संबंध किस देश से है? तो इनका संबंध सर्बिया देश से, इनका संबंध सर्बिया देश से है। किसे हराकर जीता है? तो नीचे देखिए लिखा गया होगा किसे हराकर जीता है, तो कैस्पर रूड को हराकर जीता है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है जेसीबी साहित्य पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? तो खालिद जावेद को जो है, खालिद जावेद को जेसीबी साहित्य पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया है। किस देश ने 2022-23 सत्र के लिए global partnership on artificial intelligence की अध्यक्षता की है? तो किसके द्वारा की है? भारत के द्वारा किया गया। इसे दोबारा देख लीजिएगा कि 21 नवंबर 2022 को किस देश ने जो है 2022-23 सत्र के लिए global partnership on artificial intelligence की अध्यक्षता की है? तो भारत देश के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है, प्रतिवर्ष विश्व मत्स्य दिवस कब मनाया जाता है? तो 21 नवंबर को जो है प्रतिवर्ष विश्व मत्स्य दिवस मनाया जाता है। भारतीय सेना कहाँ पर जो है एक एकीकृत अग्निशक्ति अभ्यास शत्रुनाश का आयोजन किया है? तो शत्रुनाश का आयोजन कहाँ पर किया गया है? श्री गंगानगर में किया गया है। श्री गंगानगर किस राज्य में स्थित है? तो राजस्थान राज्य में स्थित है श्री गंगानगर। किस राज्य में स्थित पुनर्निर्मित तवांग युद्ध स्मारक राष्ट्र को समर्पित किया गया है? तो कहाँ पर समर्पित किया गया है? अरुणाचल प्रदेश राज्य में समर्पित किया गया है। दोबारा देखिएगा, किस राज्य में स्थित पुनर्निर्मित तवांग युद्ध स्मारक राष्ट्र को समर्पित किया गया है? तो अरुणाचल प्रदेश राज्य में स्थित है, जिसे राष्ट्र को समर्पित किया गया है। नई अंतर्महाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल, नई अंतर्महाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल जिसका नाम है हॉरसोंग 17 का परीक्षण किस देश ने किया है? तो अभी लगातार मिसाइल का परीक्षण कौन कर रहा है? तो उत्तरी कोरिया के द्वारा किया गया है। किसके द्वारा किया गया है? उत्तरी कोरिया के द्वारा किया गया है। किसने खादी और ग्राम उद्योग आयोग के मुख्य कार्यकारी अधिकारी का पदभार संभाला है? तो किसके द्वारा संभाला गया है? विनीत कुमार के द्वारा संभाला गया है। विनीत कुमार के द्वारा संभाला गया है। किसने वनडे और लिस्ट ए क्रिकेट का सबसे बड़ा निजी स्कोर बनाया है? तो किसके द्वारा बनाया गया है? एन जगदीशन के द्वारा बनाया गया है। और आपको याद रखना है, एन जगदीशन का संबंध तमिलनाडु से है। और किसके खिलाफ बनाया है? तो अरुणाचल प्रदेश के खिलाफ बनाया है। कितना रन बनाया है? तो 277 रन बनाया है। और आपको याद रखना है जो रन बनाया गया था विजय हजारे ट्रॉफी में बनाया गया था, विजय हजारे ट्रॉफी में बनाया गया था। नेक्स्ट पॉइंट है, घर वेब पोर्टल किसने लॉन्च किया है? घर वेब पोर्टल किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग के द्वारा लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है, भारत का पहला, भारत का पहला जो है हाथी मृत्यु लेखा परीक्षा ढांचा किस राज्य ने पेश किया है? दोबारा देखिएगा, भारत का पहला हाथी मृत्यु लेखा परीक्षा ढांचा किस राज्य ने पेश किया है? तो तमिलनाडु राज्य के द्वारा पेश किया गया है। भारत सरकार ने जो है राष्ट्रीय आत्महत्या रोकथाम रणनीति की घोषणा की है। इसके तहत वर्ष 2030 तक आत्महत्या से मृत्यु के मामले में कितने प्रतिशत की कमी लाने की प्रतिबद्धता व्यक्त की गई है? तो इसमें 10% जो है कमी लाने की प्रतिबद्धता को व्यक्त किया गया है कि जो आत्महत्या करते हैं उसमें 2030 तक जो है 10% की कमी दर्ज की जाएगी। नेक्स्ट पॉइंट है, ग्रीन, ग्रीन पोर्ट और शिपिंग के लिए भारत के पहले नेशनल एक्सीलेंस सेंटर की घोषणा किसके द्वारा किया गया है? तो सर्बानंद सोनोवाल के द्वारा किया गया है। ग्रीन पोर्ट और शिपिंग के लिए भारत के पहले नेशनल एक्सीलेंस सेंटर की घोषणा किसके द्वारा किया गया है? तो सर्बानंद सोनोवाल के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है, 22 नवंबर 2022 को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहां पर यूनेस्को भारत अफ्रीका हैकथॉन 2022 का उद्घाटन किया है? तो कहां पर किया गया है? ग्रेटर नोएडा में किया गया है, ग्रेटर नोएडा में किया गया है। प्रतिवर्ष लालित दिवस कब मनाया जाता है? प्रतिवर्ष जो है लालित दिवस कब मनाया जाता है? तो 24 नवंबर को मनाया जाता है। बहत्तरवीं इंटर सर्विसेज वॉलीबॉल चैंपियनशिप 2022-23 किसने जीती है, किसके द्वारा जीता गया है? तो आर्मी रेड के द्वारा जीता गया है, आर्मी रेड के द्वारा जीता गया है। अरिटापट्टी, अरिटापट्टी को जैव विविधता विरासत स्थल घोषित करते हुए किस राज्य सरकार ने एक अधिसूचना जारी की है? तो किसके द्वारा जारी किया गया है? तो तमिलनाडु राज्य सरकार के द्वारा जारी किया गया है। इसे दोबारा आप देख लीजिएगा कि अरिटापट्टी को जैव विविधता विरासत स्थल घोषित करते हुए किस राज्य सरकार ने एक अधिसूचना जारी की है? तो तमिलनाडु राज्य सरकार के द्वारा एक अधिसूचना जारी किया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कामेंग जल विद्युत परियोजना को राष्ट्र को समर्पित किया है। यह किस राज्य में स्थित है? तो यह आपके अरुणाचल प्रदेश राज्य में स्थित है। कहाँ पर है? अरुणाचल प्रदेश राज्य में स्थित है। नवंबर 2022 में किस देश में जो है 10वां भारतीय फिल्म महोत्सव आयोजित किया गया है? तो दक्षिण कोरिया में आयोजित किया गया है, दक्षिण कोरिया में आयोजित किया गया है।
छठी बधिर टी ट्वेंटी राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2022 किसने जीती है, किसके द्वारा जीता गया है? तो हरियाणा के द्वारा जीता गया, हरियाणा के द्वारा जीता गया है। और आपको याद रखना है किसे हराकर जीता है, तो महाराष्ट्र को हराकर जीता है। और इसका आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो इसका जो आयोजन है कहाँ पर किया गया था? तो आंध्र प्रदेश में इसका आयोजन किया गया था। ठीक है, आंध्र प्रदेश में इसका आयोजन किया गया था। 20 नवंबर 2022 को भारत और किस देश की नौसेना के बीच नसीम अल बहर 2022 द्विपक्षीय अभ्यास हुआ था? तो नसीम अल बहर 2022 जो द्विपक्षीय अभ्यास है किसके बीच में हुआ है? तो भारत और ओमान के बीच में हुआ है। भारत और ओमान के बीच में हुआ है। भारत के साथ किस देश की संसद ने मुक्त व्यापार समझौता पारित किया है? तो भारत के साथ ऑस्ट्रेलिया की संसद ने जो है मुक्त व्यापार समझौता पारित किया है। यूएन के सर्वोच्च पर्यावरण पुरस्कार चैंपियन ऑफ द अर्थ 2022 से किस भारतीय को सम्मानित किया गया है? तो डॉक्टर पूर्णिमा देवी बर्मन को सम्मानित किया गया है। डॉक्टर पूर्णिमा देवी बर्मन को सम्मानित किया गया है। और आपको याद रखना है इनका संबंध असम राज्य से है। इनका संबंध असम राज्य से है। नवंबर 2022 में भारत और किस देश के बीच द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास गरुड़ शक्ति आयोजित किया गया है? तो भारत और इंडोनेशिया के बीच में जो है गरुड़ शक्ति का आयोजन किया गया है, भारत और इंडोनेशिया के बीच में। विश्व के पहले विश्व के पहले पैरा एस्ट्रोनॉट के नाम की घोषणा किस अंतरिक्ष एजेंसी ने की है? तो किसके द्वारा किया गया है? ई एस ए के द्वारा किया गया है। यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी के द्वारा किया गया है। यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी के द्वारा किया गया है। 23 से 25 नवंबर 2022 तक कहां पर हिंद प्रशांत क्षेत्रीय वार्ता 2022 आयोजित की गई है? तो कहां पर किया गया है? नई दिल्ली में आयोजित किया गया है। नई दिल्ली में आयोजित किया गया है। 24 नवंबर 2022 को अनवर इब्राहिम ने किस देश के नए प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली है? तो मलेशिया के नए प्रधानमंत्री के रूप में शपथ अनवर इब्राहिम के द्वारा 24 नवंबर 2022 को लिया गया है। तेंजिंग नोर्गे तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार के तहत किसे वर्ष 2021 के लिए जो है लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया है? तो कैप्टन भवानी सिंह सामियाल को दिया गया है। कैप्टन भवानी सिंह सामियाल को दिया गया। इसे दोबारा देखिएगा, तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार के तहत किसे वर्ष 2021 के लिए लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया है? तो कैप्टन भवानी सिंह सामियाल को दिया गया है। 23 नवंबर 2022 को कहां से अग्नि तीन मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया है? तो एपीजे अब्दुल कलाम उड़ीसा से एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप उड़ीसा से जो है अग्नि तीन मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया है। यूरोपीय संघ की संसद ने किस देश को आतंकवाद को प्रायोजित करने वाला राज्य घोषित किया है? तो किस देश को घोषित किया है? तो रूस को घोषित किया है। किसे घोषित किया है? रूस को घोषित किया है। ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, आप लोग पाकिस्तान कुछ लोग मार देंगे, लेकिन ये किसे घोषित किया है? रूस को। ठीक है, नोट कीजिएगा रूस को। इसे दोबारा देख लीजिएगा कि यूरोपीय संघ की संसद ने किस देश को जो है आतंकवाद को प्रायोजित करने वाला राज्य घोषित किया है? तो रूस को घोषित किया गया है यूरोपीय संघ के द्वारा। पाकिस्तान मत मारिएगा। चर्चा में रहा कडालेकाई परिसे उत्सव किस राज्य से संबंधित है? तो इसका संबंध कर्नाटक राज्य से, कर्नाटक राज्य से इसका संबंध है। आसिम मुनीर किस देश के सेना प्रमुख नियुक्त किए गए हैं? तो आसिम मुनीर जो है पाकिस्तान के सेना प्रमुख नियुक्त किए गए हैं। प्रोजेक्ट पंद्रह बी बाई के दूसरे जहाज को भारतीय नौसेना को सौंपा गया है और इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है मोरमू गांव, इसका नाम है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इसका नाम क्या है? मोरमू गांव इसका नाम है। और इसे किसके द्वारा बनाया गया है? तो Mazagon dock ship builders limited के द्वारा इसे बनाया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है, प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय महिला हिंसा उन्मूलन दिवस कब मनाया जाता है? तो 25 नवंबर को मनाया जाता है। 25 नवंबर को मनाया जाता है। 28 से 30 नवंबर 2022 तक भारतीय वायुसेना द्वारा कहां पर समन्वय 2022 अभ्यास आयोजित किया गया है? तो कहां पर आयोजित किया गया है? आगरा में आयोजित किया गया है। भारत का पह, भारत का पहला स्टिकर आधारित डेबिट कार्ड फर्स्ट टैप किस बैंक ने लॉन्च किया है? तो किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? आईडीएफसी फर्स्ट बैंक के द्वारा लॉन्च किया गया है। आईडीएफसी फर्स्ट बैंक के द्वारा लॉन्च किया गया है। लेखा परीक्षा महानिदेशक की भूमिका सृजित करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? तो पहला राज्य तमिलनाडु राज्य बना है। निम्नलिखित में से किस देश ने वर्ष 2023-25 कार्यकाल के लिए इंटरनेशनल इलेक्ट्रोटेक्निकल कमीशन के उपाध्यक्ष का चुनाव जीता है? तो किस देश के द्वारा जीता गया है? भारत देश के द्वारा जीता गया है। तो आपके एग्जाम के लिए ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसे दोबारा देख लीजिएगा कि निम्नलिखित में से किस देश ने जो है वर्ष 2023-25 कार्यकाल के लिए इंटरनेशनल इलेक्ट्रोटेक्निकल कमीशन के उपाध्यक्ष का चुनाव जीता है? तो भारत देश के द्वारा जीता गया है। मॉर्निंग कंसल्ट के अनुसार विश्व के सर्वाधिक लोकप्रिय नेता कौन बने हैं? तो नरेंद्र मोदी बने हैं। नरेंद्र मोदी बने हैं।
भारत सरकार ने किस देश के राष्ट्रपति को गणतंत्र दिवस परेड 2023 के लिए मुख्य अतिथि के रूप में आमंत्रित किया है? तो किसे आमंत्रित किया है? मिस्र के राष्ट्रपति को। मिस्र के राष्ट्रपति को जो है मुख्य अतिथि के रूप में आमंत्रित किया है 26 जनवरी 2023 को। ठीक है, 26 जनवरी को क्या मनाया जाता है? तो गणतंत्र दिवस इसे बोला जाता है और 15 अगस्त को जो है स्वतंत्र दिवस बोला जाता है। आप सभी भी लोग गणतंत्र दिवस और स्वतंत्र दिवस में क्या डिफरेंस है, आप सभी लोग इसके बारे में कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तेईस से तेईस, तेईस से तीस नवंबर 2022 को कहाँ पर जो है सोनजल 2022 का आयोजन किया गया है? तो सोनजल 2022 का आयोजन जो है जम्मू कश्मीर में आयोजित किया गया है। जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल कौन है? तो मनोज सिन्हा जो है जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल हैं। पांच वर्ल्ड कप में गोल करने वाले पहले फुटबॉलर कौन बने हैं? तो क्रिस्टियानो रोनाल्डो बने हैं। क्रिस्टियानो रोनाल्डो बने हैं। इसे नोट कीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Post harvest management centre, post harvest management centre और रूरल कनेक्शन सेंटर का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? तो त्रिपुरा राज्य में उद्घाटन किया गया है और इसका उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है? तो त्रिपुरा के मुख्यमंत्री मानिक साहा के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया है। प्रतिवर्ष राष्ट्रीय दूध दिवस कब मनाया जाता है? तो 26 नवंबर को जो है प्रतिवर्ष राष्ट्रीय दूध दिवस मनाया जाता है। और साथ ही आपको याद रखना है कि 26 दिवस को जो है और एक कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो संविधान दिवस भी जो है 26 नवंबर को ही मनाया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है 26 नवंबर 2022 को कहाँ पर सर्वे बेसल्स परियोजना का जहाज इच्छक लॉन्च किया गया है? तो चेन्नई में लॉन्च किया गया। इसे दोबारा देखिएगा, 26 नवंबर 2022 को कहाँ पर जो है सर्वे वेसल्स परियोजना का जहाज इच्छक लॉन्च किया गया है? तो चेन्नई में लॉन्च किया गया है। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो ने किस देश के नैनो सैटेलाइट 2 को P S L V C चौवन रॉकेट से लॉन्च किया है? तो भूटान के जो सैटेलाइट था नैनो सैटेलाइट 2 को P S L V C चौवन, P S L V C चौवन से लॉन्च किया गया है। किसके द्वारा? तो इसरो को द्वारा लॉन्च किया गया है। ठीक है, इसरो भारत की स्पेस एजेंसी है, आप सभी को पता भी होगा। नेक्स्ट पॉइंट है कि 28 नवंबर से 11 दिसंबर 2022 तक भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच द्विपक्षीय सैन्य प्रशिक्षण अभ्यास आस्ट्रा हिंद 22 का 22 का आयोजन जो है कहाँ पर किया गया है? तो इसका आयोजन राजस्थान राज्य में किया गया। इसे दोबारा एक बार देख लीजिएगा कि 28 नवंबर से 11 दिसंबर 2022 तक भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच द्विपक्षीय सैन्य प्रशिक्षण अभ्यास आस्ट्रा हिंद 22 कहाँ आयोजित किया जा रहा है? तो राजस्थान राज्य में आयोजित किया जा रहा है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने जो है किस राज्य की मुख्यमंत्री स्वास्थ्य परीक्षण योजना का शुभारंभ किया है? तो हरियाणा राज्य के जो है हरियाणा राज्य के मुख्यमंत्री स्वास्थ्य परीक्षण योजना का शुभारंभ जो है भारत के राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा किया गया है। 26 नवंबर 2022 को किसने जो है जस्टिस मोबाइल ऐप का शुभारंभ किया है? तो नरेंद्र मोदी जी के द्वारा शुभारंभ किया गया है। नरेंद्र मोदी जी के द्वारा शुभारंभ किया गया है। 26 नवंबर 2022 को विक्रम गोखले का निधन हो गया। वे थे तो वो क्या थे? तो एक अभिनेता थे विक्रम गोखले। विक्रम गोखले जो क्या थे? तो विक्रम गोखले एक अभिनेता थे। टाइम हायर एजुकेशन द्वारा जारी global employability university ranking and survey report 2022 में कौन सा भारतीय संस्थान टॉप पर रहा है? तो आईआईटी दिल्ली जो है इसमें टॉप पर रहता है। आईआईटी दिल्ली टॉप पर रहता है। 4 से 7 दिसंबर 2022 तक कौन सा शहर जो है भारत में पहली बार जी ट्वेंटी शेरपा बैठक की मेजबानी करेगा? तो कौन सा शहर करेगा? उदयपुर राजस्थान करेगा। उदयपुर राजस्थान करेगा। दोबारा देखिएगा, 4 से 7 दिसंबर 2022 तक कौन सा शहर भारत में पहली बार जो है जी ट्वेंटी शेरपा बैठक की मेजबानी करेगा? तो उदयपुर राजस्थान करेगा। आप सभी लोग कमेंट करके बताइएगा कि जी ट्वेंटी के लिए भारत का शेरपा कौन है। जी ट्वेंटी के लिए भारत का शेरपा कौन है? आप सभी लोग कमेंट करके इसके बारे में बताइएगा। 27 नवंबर 2022 को राष्ट्रीय कैडेट कोर की कौन सी वर्षगांठ मनाई गई है? तो चौहत्तरवीं वर्षगांठ मनाई गई है। चौहत्तरवीं वर्षगांठ मनाई गई है। भारतीय ओलंपिक संघ का अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो पीटी उषा को बनाया गया है। किस राज्य में धम्मदीपा अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध विश्वविद्यालय की आधारशिला रखी गई है 29 नवंबर 2022 को? तो त्रिपुरा में रखा गया है। कहाँ पर रखा गया है? त्रिपुरा राज्य में रखा गया है। किस राज्य ने गंगा जल आपूर्ति योजना का लोकार्पण किया है? तो बिहार राज्य ने जो है गंगा जल आपूर्ति योजना का लोकार्पण किया है। जो बीपीएससी एग्जाम होगा 68th bpsc और बिहार एसएससी, उनके एग्ज़ाम के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये प्रश्न, ठीक है। और आपको याद रखना है कि जो गंगा जल आपूर्ति योजना है इसका शुभारंभ किसके द्वारा किया गया है? तो बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी के द्वारा किया गया। और कहाँ पर किया गया है? तो राजगीर में किया गया है। कहाँ पर किया गया है? राजगीर में किया गया है। किस देश ने पहली बार डेविस कप 2022 का खिताब जीता है? तो कनाडा देश के द्वारा जो है पहली बार डेविस कप टेनिस 2022 का खिताब जीता गया है। नेक्स्ट पॉइंट है, भारत की पहली एकीकृत रॉकेट सुविधा स्थापित किए जाने की घोषणा किस राज्य ने की है? तो किसके द्वारा किया गया है? तो तेलंगाना राज्य के द्वारा किया गया है। तेलंगाना राज्य के द्वारा किया गया है। यूनेस्को एशिया प्रशांत पुरस्कार 2022 में अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस से किसे सम्मानित किया गया है? तो छत्रपति शिवाजी महाराज वास्तु संग्रहालय को सम्मानित किया गया है। 28 नवंबर 2022 को लिस्ट ए क्रिकेट के किस बल्लेबाज ने एक ओवर में सात छक्के लगाने का विश्व कीर्तिमान बनाया है? तो ये विश्व कीर्तिमान किसके द्वारा बनाया गया है? ऋतुराज गायकवाड़ के द्वारा बनाया गया है। ऋतुराज गायकवाड़ के द्वारा बनाया गया है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। 28 नवंबर 2022 को लिस्ट ए क्रिकेट में जो है महाराष्ट्र की ओर से खेलते हुए ऋतुराज गायकवाड़ ने जो है विजय हजारे ट्रॉफी के क्वार्टर फाइनल में एक ओवर में जो है सात छक्के लगाने का कीर्तिमान स्थापित कर दिया है। इसे नोट कर लीजिएगा। और आपसे पूछा जा सकता है कि किसके खिलाफ ये मारा गया था, तो आपको याद रखना है कि गायकवाड़ ने जो है अहमदाबाद में उत्तर प्रदेश के खिलाफ यह रिकॉर्ड बनाया है। कहाँ पर बनाया है? अहमदाबाद में बनाया है। और किसके खिलाफ बनाया है? तो उत्तर प्रदेश के खिलाफ में बनाया है। 28 नवंबर से 12 दिसंबर 2022 तक भारत और किस देश के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास हरिमो शक्ति 2022 आयोजित किया जा रहा है? तो भारत और मलेशिया के बीच में आयोजित किया जा रहा है। वर्तमान में भारत के विदेश सचिव कौन है? तो विनय मोहन क्वात्रा हैं। ये लगातार चर्चा में रहते हैं, तो इनके बारे में एग्जाम में पूछा भी जाता है। भारत का पहला जियो फाइव जी सेवाएं प्राप्त करने वाला राज्य कौन बना है? तो गुजरात बना है। कौन बना है? गुजरात बना है। भारत का पहला जियो फाइव जी सेवाएं प्राप्त करने वाला राज्य कौन है? तो गुजरात है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है, विश्व स्वास्थ्य संगठन ने मंकी पॉक्स का नाम बदल के क्या कर दिया है? तो एम पॉक्स कर दिया है। क्या कर दिया है? मंकी पॉक्स जो पहले नाम था इसे अब बदल के जो है एम पॉक्स कर दिया गया है। टीबी मुक्त भारत अभियान के लिए किसे राष्ट्रीय राजदूत के रूप में नामित किया गया है? तो दीपा मलिक को नामित किया गया है। भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण फेसाई ने किसे फूड एनिमल के रूप में मंजूरी दी है? किसे जो है फूड एनिमल के रूप में मंजूरी दी है? तो हिमालय याक को, हिमालय याक को मंजूरी दिया गया है।
खादी और ग्राम उद्योग आयोग के अध्यक्ष ने किस राज्य में महत्वाकांक्षी रिहब परियोजना का शुभारंभ किया है? तो कहाँ पर किया गया है? उत्तराखंड राज्य में किया गया है। इसे दोबारा देखिएगा, खादी और ग्राम उद्योग आयोग के अध्यक्ष ने किस राज्य में महत्वाकांक्षी रिहैब परियोजना का शुभारंभ किया है? तो उत्तराखंड राज्य में किया गया है, उत्तराखंड राज्य में किया गया है। ठीक है, मोना लोआ ज्वालामुखी में विस्फोट हुआ, ये कहाँ पर स्थित है? तो जो मोना लोआ ज्वालामुखी है ये अमेरिका में स्थित है, अमेरिका में स्थित है। और अमेरिका में कहाँ पर स्थित है? तो अमेरिका के हवाई द्वीप पर स्थित है। हवाई द्वीप कहाँ पर है? तो प्रशांत महासागर में स्थित है। मरियम वेबस्टर ने किसे वर्ष 2022 के लिए बर्ड ऑफ द ईयर घोषित किया है? तो किसे घोषित किया है? गैस लाइटिंग को जो है मरियम वेबस्टर ने वर्ष 2022 के लिए बर्ड ऑफ द ईयर घोषित किया है। 14 दिसंबर 2022 को, ध्यान रखिएगा, 14 दिसंबर 2022 को किस भारतीय व्यक्तित्व की संयुक्त राष्ट्र में पहली प्रतिमा का अनावरण किया जाएगा? तो महात्मा गांधी जी की जो प्रतिमा है उनका अनावरण किया जाएगा। विश्व के पहले कोविड नेजल टीके इनकोवैक को भारतीय औषधि महानियंत्रक ने कोविड बूस्टर खुराक के रूप में स्वीकृति दी है। इसकी निर्माता कौन है? तो किसके द्वारा इसका निर्माण किया गया है? तो इसका निर्माण जो है भारत बायोटेक के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है, भारत के पहले स्टार्टअप ऑपरेटेड लॉन्च पैड और मिशन कंट्रोल सेंटर का उद्घाटन श्रीहरिकोटा में किया गया है। इसका निर्माण किसने किया है? इसका निर्माण किस कंपनी के द्वारा किया गया है? तो एक स्टार्टअप कंपनी है अग्निकुल कॉस्मॉस, इसके द्वारा किया गया है। अग्निकुल कॉस्मॉस कंपनी के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है 59 में एशिया पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन महासभा 2022 के मेजबानी किस शहर ने की है? तो नई दिल्ली के द्वारा किया गया है, नई दिल्ली के द्वारा किया गया है। तो टोटल इस वीडियो में 300 प्रश्न को डिस्कस किया गया है जो आपके आगे आने वाले सभी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। हम आशा करते हैं कि आप लोगों ने फर्स्ट पार्ट भी देखा होगा। हम बाद में इसे अगर आप लोग बोलिएगा तो एक में मर्ज करके अपलोड भी कर देंगे। अगर वीडियो आप सभी को हेल्पफुल लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you.